Hello and welcome to our discussions on weighted aggregative indices. Last time हमने ये देखा था कि कंसेप्चुअली वेटेड इंडिसेस होते क्या हैं, क्यों बनाए जाते हैं, वेट देने की जरूरत ही कहाँ आ गई थी। अब हम इसको एडवांस करते हैं कि कुछ बहुत फेमस जो वेटेड इंडिसेस हैं वो कौन से हैं। तो हम इनको दो या तीन कैटेगरीज के अंदर क्लासीफाई करके आगे बढ़ सकते हैं। First one is Laspeyres, Laspeyres index. Second one is Paasche's index. Second one is Paasche's index. Then we have, थोड़ा अलग लिख रहा हूं मैं इनको, Bowley's index. Then we have Fisher's index. Fisher's index को एट टाइम्स आइडियल इंडेक्स भी कह देते हैं, at times Fisher's ideal index भी कह देते हैं। और तो ये दो ही हो गए, दो ही हो गए, और फिर दो और जो हम ले रहे हैं वो है Marshall Edgeworth's index and Kelly's index. ये कुछ ज़्यादा फेमस इंडिसेस हैं वेटेड एग्रीगेटिव इंडिसेस के अंदर। अब इनको अगर हम दो दो के अंदर स्टडी करेंगे, पहले लेस्पायर एंड पैशेस। अब एक केस लेते हैं हम where we have certain prices and quantities given. अब सपोज हमारे पास इस तरह का कुछ डेटा है, देखते हैं ये अलग-अलग फिलोसफीज हमारे को क्या कह रही हैं। We will start with this. अगर इस तरह का डेटा है और हम सिंपली, अभी प्रीवियस वीडियो के अंदर हमने देखा था कि भाई वेट देना जरूरी है, क्वांटिटी को हमने सोचा था कि वेट दे देंगे, जो चीज़ मैं ज़्यादा कंज्यूम कर रहा हूँ उसको ज़्यादा इंपॉर्टेंस मिल जाएगी, जो चीज़ मैं कम कंज्यूम कर रहा हूँ उसको कम इंपॉर्टेंस मिल जाएगी। तो उस फिलोसफी पे अगर हम चलें और वेट्स दें तो we have data for year zero and we have data for year one. अब ईयर जीरो के हम अगर पी क्यू निकालें which is P zero Q zero, तो कितना हो जाएगा, five into fifty would be two fifty, this would be seven thousand. और अगर हम फर्स्ट पीरियड का डेटा निकालें तो P one Q one which would be two hundred, और ये fifteen three jar forty five double zero, ये बन गया हमारा फोर्टी सेवन हंड्रेड। एग्रीगेट हो गया। भाई पहले हम क्या कर रहे थे, एग्रीगेटिव के अंदर प्राइसेस के एग्रीगेट्स ले रहे थे, लेकिन अब क्योंकि हम वेटेड की बात कर रहे हैं तो हमने कहा कि चलो भाई प्राइस और क्वांटिटी को मल्टीप्लाई कर देते हैं, जैसा हमने प्रीवियस वीडियो में देखा, तो प्राइस क्वांटिटी को मल्टीप्लाई कर दिया और उसका एग्रीगेटिव ले लेंगे। वेटेड हो गया, एग्रीगेटिव हम इसको बना रहे हैं सेवन थाउजेंड टू हंड्रेड and fifty. अब अगर हम इसका इंडेक्स निकालते हैं zero one, taking ईयर जीरो एज बेस, तो हमारे पास इंडेक्स क्या आएगा, ईयर जीरो का डेटा ये रहा, ये बेस में चला जाएगा सेवन टू फाइव जीरो और ऊपर आ जाएगा फोर्टी सेवन हंड्रेड, क्योंकि हम फर्स्ट पीरियड को कंपेयर कर रहे हैं, मल्टीप्लाइड बाय हंड्रेड। ये कितना आ रहा है हमारे पास, forty seven hundred, forty seven hundred divided by seventy two hundred, this comes down to sixty five point two seven, sixty five point two seven. एक सेकेंड, ये फोर्टी सेवन हंड्रेड, अच्छा सेवन टू फाइव जीरो है, we have forty seven hundred divided by seven two five zero, sixty four point eight two, this will be sixty four point eight two. अब इसको बहुत ध्यान से देखें हम, हमारे पास इंडेक्स कितना आ गया फर्स्ट पीरियड का, टेकिंग जीरो एज बेस, सिक्सटी फोर परसेंट या सिक्सटी फाइव परसेंट मानते हैं इसको। अब सिक्सटी फाइव परसेंट इंडेक्स आने का मतलब क्या हो गया कि जो प्राइसेस हैं वो नीचे आ गई हैं, जो चीज़ हंड्रेड रुपीज़ की थी वो अब कितने की मिल रही है, सिक्सटी फाइव की। इंडेक्स यही सजेस्ट कर रहा है। लेकिन यहां देखें हम प्राइसेस की क्या हालत है, जो फाइव था वो टेन पे चला गया, डबल हो गया है, टू हंड्रेड आना चाहिए था इंडेक्स, जो हंड्रेड था वो वन फिफ्टी हो गया है, डेढ़ गुना है, वन फिफ्टी आना चाहिए था इंडेक्स। तो टू हंड्रेड इसका, टू हंड्रेड परसेंट इसका आ रहा है, वन फिफ्टी परसेंट इसका आ रहा है, तो इसका मतलब महंगाई तो बहुत ज़्यादा बढ़ गई है। लेकिन हमारा इंडेक्स कैसा आ रहा है, सिक्सटी फाइव, हमारा इंडेक्स दिखा रहा है कि प्राइसेस नीचे चली गई हैं। तो ये गड़बड़ कहाँ हो गई? हमने तो बहुत अच्छा एग्रीगेटिव इंडेक्स पढ़ा था जिसमें हम प्राइसेस के एग्रीगेट्स लेते थे, फिर लास्ट वीडियो में we were introduced to concept of weighted aggregative indices, तो हमने वेटेड कर दिया कि चलो P Q P zero Q zero ले लेते हैं, पी वन क्यू वन ले लेते हैं। ये तो बिल्कुल गड़बड़ हो गया। यहां पे इस गड़बड़ को सॉल्व करने के लिए Laspeyres and Paasche have suggested an alternative theory. Laspeyres suggest करते हैं कि आप बार-बार वेट्स को वेरी मत करो, जब एक कंपैरिजन हो रहा है तो जो वेट है, जो रिलेटिव इंपॉर्टेंस है, उसको स्टैंडर्ड रखो, फिक्स्ड रखो, बार-बार वेरी मत करो। एंड लेस्पायर सेज कि जो बेस है, जो बेस ईयर आप ले रहे हो, उसकी क्वांटिटी को वेट बना दो। Will use base year's quantity as weight. इसीलिए इसको laspeyres index को एक और नाम से जाना जाता है, which is base year method, base year method. और पैशेज इंडेक्स, पैशेज का ऑल्टरनेटिव सजेशन है, वो कहता है कि क्यू वन जो अभी वाला है उसको करेंगे हम यूज, तो वो क्या हो गया, गिवन ईयर मेथड। तो ये दो अलग-अलग फिलोसफीज हो गई। अब हमने क्या किया, अभी जो ईयर था उसी की क्वांटिटी को वेट बना दिया, तो पी जीरो क्यू जीरो बन गया, पी वन क्यू वन बन गया, और हमारे पास इंडेक्स आ गया सिक्सटी फाइव। आप खुद देख सकते हो ये कितना गलत है, प्राइसेस डबल हो रही हैं, डेढ़ गुना हो रही है, और हमारे को दिख रहा है कि प्राइसेस नीचे चलेगी, क्योंकि इंडेक्स तो यही सजेस्ट कर रहा है, प्राइस इंडेक्स निकाला है हमने। तो इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए Laspeyres and Paasche suggested, Laspeyres suggested कि क्यू जीरो मतलब जो बेस ईयर की क्वांटिटी है उसको वेट लेंगे, इसीलिए इसको नाम दे दिया बेस ईयर मेथड, इसको नाम दे दिया गिवन ईयर मेथड, क्योंकि पैशेज ने कहा कि जो गिवन ईयर की क्वांटिटी है उसको यूज करेंगे। इसको करने से फर्क क्या पड़ता है, लेट अस चेक that कि एक इंडेक्स तो हमारे पास अभी आया पड़ा है, अगर हम लेस्पायर की थ्योरी के हिसाब से निकालें तो यहां पर हमारे पास इंडेक्स क्या आ जाएगा, और पैशेज की थ्योरी से निकालें तो इंडेक्स क्या आ जाएगा।
Laspeyres के हिसाब से अगर हम यहाँ पे बनाते हैं तो मेरे को क्या कहा गया है, क्यू जीरो को ही बेस लेना है, तो मैं एक वैल्यू तो निकालूंगा पी जीरो क्यू जीरो, और फिर जब सेकेंड ईयर की प्राइसेस लूंगा तब भी मैं लूंगा क्या, क्यू जीरो ही। This is the difference कि प्रीवियस केस में हमने जो अभी पहले लिया था उसमें क्या था, P zero Q zero P one Q one. इसको यहाँ लिख देते हैं जिससे हमारे को याद रहेगा। We took P zero Q zero upon P one Q one. Laspeyres के केस में हम क्या, ये वैल्यूज कितनी आ जाएंगी, टू फिफ्टी सेवन थाउजेंड, और पी वन क्यू जीरो इन दोनों को मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये कितना आ जाएगा, five hundred and one zero five zero. तो हमारे एग्रीगेट्स कितने आ जाएंगे, ये कितना हो गया one zero five, one zero five और डबल जीरो आ जाएगा, सॉरी। तो ये हो गया seven thousand two hundred and fifty, ये दस पाँच सौ हो जाएगा ग्यारह हज़ार। और अगर अब हम लेस्पायर का इंडेक्स निकालते हैं तो फर्स्ट पीरियड को ले रहे हैं तो फर्स्ट पीरियड की प्राइसेस आ गई इलेवन थाउजेंड। हम इसको डिटेल में पढ़ेंगे, अभी जस्ट एक कंसेप्चुअली समझ रहे हैं कि जो फिलोसफीज इन्होंने दी है उसका कैसे हमारे को इंपैक्ट दिखता है। तो यहाँ पे ये कितना आ जाएगा इंडेक्स। पहले केस में तो हमने देखा था कि बिल्कुल ही गलत वैल्यू आ रही थी, हमारे को लग रहा था कि प्राइसेस है गॉन डाउन, जबकि महंगाई तो बढ़ी थी। लेस्पायर के केस में देखते हैं what are the results. Eleven thousand divided by seven two five zero, one fifty one point seven two four, one fifty one point seven two four. ये क्या बन गया हमारे लिए, क्या लिया था हमने यहाँ पे पी वन, सॉरी ये गलत लिख दिए थे, it was P one Q one upon P zero Q zero. ये वाला लिया है हमने P one Q zero upon P zero Q zero. तो now we can see कि हमारे को ऐसा लग रहा है, पिछली बार तो लग रहा था कि सस्ता हो गया, लेकिन लेस्पायर की जब हमने फिलोसफी मानी और किसी एक पीरियड को वेट बना दिया, एक पीरियड की क्वांटिटी को, तो हमारा इंडेक्स आ गया वन फिफ्टी, विच मेक्स सेंस कि भाई फाइव टेन तक पहुंच गया और हंड्रेड वाला वन फिफ्टी तक पहुंच गया है। तो ऐसा लग रहा है कि ये कितना हो गया, डेढ़ दो गुना हो गया, ये डेढ़ गुना हो गया, लेकिन क्वांटिटी क्योंकि हम बी की ज़्यादा कंज्यूम कर रहे थे तो उसने अपनी तरफ खींच लिया। ये हम पहले भी देख चुके हैं कि वेट जिसका ज़्यादा होता है वो अपनी तरफ पुल कर लेता है। तो ये लेस्पायर्स की फिलोसफी हुई। पैशेस फिलोसफी क्या कह रही है कि जो गिवन ईयर की क्वांटिटी है उसको बनाया जाए वेट। तो उस केस में अब हमारा यहाँ पे जो थोड़ा सा चेंज हो जाएगा वो क्या हो जाएगा कि हम क्यू जीरो को यूज नहीं करेंगे, instead of P one Q one P zero Q zero, इस बार हम क्या करेंगे कि जब बेस ईयर की प्राइसेस होंगी वो किससे मल्टीप्लाई हो जाएंगी, क्यू वन से। गिवन ईयर की प्राइसेस होंगी वो किससे मल्टीप्लाई हो जाएंगी, क्यू वन से। तो P zero Q one gives me hundred three thousand और P one Q one will give me two hundred four five double zero. तो एग्रीगेट्स लेंगे तो हो जाएंगे forty seven hundred three thousand one hundred. ये कितना आ गया, बेस वैल्यू इज थर्टी वन हंड्रेड, तो डिनोमिनेटर में आ जाएगी मल्टीप्लाइड बाय हंड्रेड फोर्टी सेवन हंड्रेड, ये आ जाएगा आपका forty seven hundred divided by thirty one hundred, one fifty one point six one, one fifty one पॉइंट सिक्स वन। अभी इस बार हमने क्या लिया है, P one Q one, P one Q one, और जब हमने प्राइसेस ली थी जीरो तब भी हमने क्या लिया है, क्यू वन। तो लॉजिकली अगर हम देखें तो पहले तो हमने देखा कि एग्रीगेटिव के अंदर वेट्स की क्या जरूरत है, फिर जब हम वेट्स देने गए तो हमने सोचा कि जिस ईयर की बात कर रहे हैं, बेस ईयर हो चाहे गिवन ईयर हो, उसी की क्वांटिटी को वेट बनाए। तो हमने फर्स्ट ईयर के लिए फर्स्ट ईयर की क्वांटिटी ले ली, बेस ईयर के लिए बेस ईयर की क्वांटिटी ली। उसने बहुत मिसलीडिंग रिजल्ट दे दिए क्योंकि वो काइंड ऑफ एब्सोल्यूट हो गया, वो खुद की खुद की वैल्यूज को कंपेयर कर रहा था, दूसरे के अगेंस्ट कंपैरिजन नहीं कर रहा था। अब क्या हो गया, जब हमने क्वांटिटी को फिक्स कर दिया कि फर्स्ट ईयर हो या बेस ईयर हो, गिवन ईयर हो या बेस ईयर हो, हम क्वांटिटी तो एक ही यूज करने वाले हैं, या तो गिवन ईयर की कर लेंगे एज पैशे सजेस्ट, या फिर बेस ईयर की क्वांटिटी यूज कर लेंगे एज लेस्पायर सजेस्ट। तो ये हुए लेस्पायर एंड पैशेस जो हमारे को ये आइडिया देते हैं कि कौन सी क्वांटिटी को यूज किया जाए। हाँ, बोथ क्वांटिटीज आर गुड, दोनों के अपने अपने रीजंस होंगे। तो कब कुछ केसेस ऐसे हो सकते हैं जहां पे हम, अ, बेस क्वांटिटी को यूज कर लेंगे, कुछ ऐसे भी हो सकते हैं जहां पे हम गिवन पीरियड की क्वांटिटी को यूज कर लेंगे। तो वो अब अपने ऊपर डिपेंड करेगा कि अपन देख के चलें कि हमारा प्रोडक्ट किस तरह का है, इंडस्ट्री के रिजल्ट्स किस तरह के आ रहे हैं, क्या इंडस्ट्री में कोई पर्टिकुलर पैटर्न दिख रहा है। Accordingly you can either pick Laspeyres और पैशेज इंडेक्स। फिर जो दो नेक्स्ट इंडेक्सेस हैं वो क्या है हमारे, Bowley's index and Fisher's ideal index. ये बहुत सिंपल है। Bowley's index is nothing but Laspeyres and Paasche's का arithmetic mean, and Fisher's index is Laspeyres and Paasche's का ज्योमेट्रिक मीन। अब दोनों जने एवरेज ही ले रहे हैं, दोनों जने मीन ही ले रहे हैं, लेकिन एक अरिथमेटिक मीन ले रहा है और एक ज्योमेट्रिक मीन ले रहा है। And due to this geometric mean Fisher's index becomes ideal index, क्योंकि जब हम परसेंट में यूज कर रहे हैं, ग्रोथ की बात करते हैं, तब हमारे को हमेशा क्या जाना चाहिए, ज्योमेट्रिक मीन के अंदर जाना चाहिए। Instead of simple mean, arithmetic mean, हमारे को हमेशा ज्योमेट्रिक मीन लेना चाहिए। तो दोनों अलग अलग कंसेप्ट है, बट कह यही रहे हैं कि एवरेज ली जाए। तो once you have L and P, you can find out Bowley's index and Fisher's index. फिर ये दो और है, इसीलिए हमने इनको दो दो में लिया है कि ये, अ, क्वांटिटी कौन सी ली जाए इसके बारे में बताते हैं, ये दोनों एवरेज ले लेते हैं, और ये दोनों फिर से क्वांटिटी के बारे में बात करते हैं, लेकिन ये थोड़ी सी मिडवे या लॉजिकल अप्रोचेस निकालने की कोशिश करते हैं कि क्यों हम क्यू जीरो, अभी हमने देखा था कि कोरोना के टाइम में क्यू वन्स बहुत नीचे चले गए थे, तो जब क्यू वन्स बहुत नीचे चले जाएंगे तो अपने को मिसलीडिंग रिजल्ट्स मिल जाएंगे if we are making use of Paasche's index. तो ये मिडवे अप्रोचेस लेते हैं।